दोस्तों अगर आपके पास भी कोई गाड़ी है तो आपके गाड़ी के RC में आपका मुबाइल नंबर लिंक है या नहीं है तो अगर आपके गाड़ी के RC में मुबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप अपने घर बैठे अपने मुबाइल से जिस तरह से यहां पे मैं किया हू उस तरह से आप भी अपने गाड़ी के RC में आप अपना मूबाइल नंबर लिंक कर सकते हैं यहाँ पे आपके सामने देख सकते हैं Mobile है ऐजबीन अपडेट सकसेज़भूली नाप मोबाइल यहाँ अपडेट हो चुका है यहां पर अपने मोबाइल से मैं कर दिया हूं, उसी तरह से आप भी अपने घर बैठे, अपने मोबाइल से ही अपने गारी की RC में अपना मोबाइल नंबर लिंक कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पूरी डीटेल आप देख लीजे कि किस तरह से आप कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से पहले आपसे छोट इस रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजेगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजेगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रें वीडियो के description में मैं एक link दिया हूँ उस पे click करके आप यहाँ पे आ जाएंगे यहाँ पे आने के बाद friend यहाँ पे देख सकते है vehicle registration तो आपको इस पे click कर देना आगा तो यहाँ पे मैंने click कर दिया और click करने के बाद friend यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से अगर आप दिलही या सिक्किम के होंगे तो इस पे click कीजिएगा अगर आप other state से होंगे, U-P से होंगे, VR से होंगे जिस भी state से होंगे तो other पे click कर दिजिएगा तो यहां पे मैं other पे click कर दिया, क्योंकि मैं यूपी से हों और यहां फे friend देख सकते हैं कुछ इस तरह से यहां पे आजाएगा तो यहां पे friend देख सकते हैं, update mobile number तो आपको इस पे click कर दिना होगा, तो यहां पे मैंने click कर दिया देख सकते हैं, This facility is available है यहां पे फैसिलिटी अभिलेबल है उत्तर परदेश, जारखंड, मेगाल, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, आसाम, त्रिफूरा, हिमाचल परदेश, पंडुचेरी, विहार, हर्याड़ा, तमिलनाडु, ओड़िशा, करनाटक, चतिसगर, केरला, उत्तराखंड, इस स्टेट में यह फैसिलिटी अभिलेबल है, तो यहां पे अगर आप इस स्टेट से हैं, तो आप जल्द से जल्द अपना आरसी में अपना मोबाइल नंबर लिंक कर लेजे, क्योंकि इसके पाले भी एक बार चालू हुआ था, फिर बीच में बंद हो गया था, तो यहां पे मैं एस क्लिक कर दिया, उसके बाद यहां पे देख सकते हैं, रजिस्altenेशन लंबर यहां पे डालना होगा, चेचिस लंबर डालना होगा और इंजर नंबर डालदेना होगा, तो यहां पर आपको रजिस्टेशन लंबर का मतलब इस आपता है, उस पर लिखा हो Тाई इंजशन यहां पर हमने registration number डाल दिया, चेचिस नमबर, इंजन नमबर, उसके बाद 100 details पर क्लिक कर दे रहा हूं, तो 100 details पर क्लिक कर दिया, 100 details पर क्लिक करने बाद यहां पर देख सकते हैं, कुछ इस तरह से यहां पर आ जाएगा, यहां पर आपका registration number, चेचिस नमबर और owner name यहां पर जाएगा उसके father का name आ जाएगा जिसके भी गाडी के owner रहेंगे, जो भी हैं उसके बाद यहां पर उनका address आ जाएगा और इहां पर mobile number अगर अल्रेडी कोई mobile नमबर रहेगा तो यहां पर आ जाएगा उसके बाद enter mobile number of vehicle owner तो यहां पको एक mobile नंबर यहां पे डाल देना होगा, तो यहां पे मैं जल्दी से डाल दे यहां पे डाल दे रहा हूं, 97 जिरो चहां, उसके बाद यहां पर देख सकते हैं, save detail, save details पर click कर देना होता है, हां पर मैंने click कर दिया और click करने के बाद, यहां पर थोड़ा सा time लेगा, यहां पर बहुत slow काम कर रहा है यहां पर site, तो आपको wait करना होगा, तो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है mobile number has been updated successfully तो हमारा जो mobile number है वो update हो चुका है successfully तो फ्रेंड यहाँ पर मैं आपको confirm कर दूँ कि जो mobile number आप तुरंत वहाँ पर डालेंगे उसी पर एक OTP आएगी उस OTP को डालना है मतलब बहु सारे लोगों का यहाँ पर confusion रहेगा कि जो पिछला mobile number जैसे बहु सारे लोगों का जो पिछला mobile number आपडेट है लिंक है उस पर OTP नहीं जाएगा जो mobile number आप डालेंगे उसी पर OTP जाएगा और यहाँ पर फ्रेंड आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं mobile number has been अपडेट successfully यहाँ पर अपडेट हो चुका है तो प्रेंड कुछ इस तरह से आप भी अपने RC में अपना mobile number लिंक कर सकते हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप अपने RC में अपना mobile number लिंक कर लेते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू और माते हुआ